हेलो एंड वेलकम इस वीडियो टिटोरियल में हम लोग अरिथमाटिक ऑपरेशन के बारे में पढ़ेंगे एडिशन, सब्ट्राइक्शन, मल्टिप्लिकेशन इस तरह की ऑपरेशन को हम अरिथमाटिक ऑपरेशन कहते हैं सी प्लस प्लस में अरिथमाटिक ऑपरेशन करने के लिए हम अरिथमाटिक ऑपरेशन के दो टाइप्स है बाइनरी अरिथमाटिक ऑपरेशन, यूनरी अरिथमाटिक ऑपरेशन बाइनरी अरिथमाटिक ऑपरेशन में दो ओपरेशन या वेरियबल होते हैं Unary Arithmetic Operation में सिर्फ एक Operant या Variable होता है हम किसी दो Variables पे इस तरह Operation कर सकते हैं इस Table में Modulus के इलावा सब कुछ Clear है तो मैं समझाता हूँ आपको कि Modulus है क्या किसी दो Variables पे हम जब Modulus Operation करेंगे तो उसका Result उन दो Variables के Division का Reminder होगा For Example 23 और 7 के Modulus का Result 2 होगा 19 और 5 का Modulus 4 होगा 3 और 15 का Modulus 3 होगा 23 और 7 का Modulus इस तरह 2 होगा कि हम 23 को 7 से Divide करेंगे 3 x 7 21 होगा तो 2 Reminder रहेगा 23 7 से Further Divide हो सकता है लेकिन वो Decimal Point में आएगा तो लिहाजा हमारा Modulus 2 रहेगा इसी तरह 19 को Divide करेंगे हम 5 से 3 x 5 15 और 4 Reminder रहेगा और यही Modulus होगा इसका इसी तरह हम 3 को 15 से Divide करेंगे जब हम 15 से Divide करेंगे तो इसका Answer Fraction में होगा तो लिहाजा Modulus 3 रहेगा अब हम इस प्रोग्राम को देखते हैं इस Statement में 2 x 3 Multiply हो रहे हैं जो के 6 के बराबर है और 6 F1 Variable में Assign होगा इदर F1 Variable Output होगा इस Statement में F1 10 से Divide हो रहा है इदर F1 6 के बराबर है तो 6 divided by 10 इक्वल्स 0.6 0.6 F2 Variable में Assign होगा इदर F2 Variable Print होगा इदर F1 में से F2 Subtract होगा F1 6 के बराबर है और F2 0.6 के बराबर है तो जो आंसर आएगा वो FDiff में Assign होगा इस Statement में Output होगा Compile करते है एक नया प्रोग्रेम स्टार्ट करूँगा जिसमें String को Add करेंगे तो लिहाजा मैं String Header File को Include करूँगा इदर S1 के नाम से एक String बनेगा जिसमें Hello Assign होगा और इदर Print होगा इदर S2 के नाम से एक String बनेगा जिसमें World Assign होगा और इदर Print होगा इस स्टेटमेंट में दोनों String S1 and S2 एड़ हो रहे है और एक नया स्ट्रिंग स्ट्रिंग सम में Assign हो रहे है इदर स्ट्रिंग सम आउटपुड होगा एक नया प्रोग्राम स्टार्ट करते है दो इंटीजर बनाऊंगा उनमें Value Store करूँगा और उन्हें Print करूँगा दोनों Variable के Models लेंगे और उन्हें एक नया इंटीजर Remainer में Assign करेंगे पिर Print करेंगे Unary Arithmetic Operation में तीन तरह की Operation होते है Increment, Decrement, Negation किसी Variable को जब हम Increment करते हैं तो उसमें One Add होता है किसी Variable को जब हम Decrement करते हैं तो उसमें से One Subject होता है किसी Variable को जब हम Negation करते हैं अगर Variable Negative है तो Positive होगा और अगर Positive है तो Negative होगा हम इस sample program को देखते है पहले हम एक variable बनाते है और उसमें for assign करते है इस statement में increment prefix है लेहाजा पहले one add होगा फिर print होगा इधर increment post fix है पहले print होगा फिर one add होगा और इस line में सिर्फ print होगा compound arithmetic operation C++ में कुछ ऐसे operators है जो at a time do operation कर सकते है arithmetic operation and assignment operation इस table के left side में compound arithmetic operators यूज हुआ है और right side में arithmetic operator के साथ assignment operator यूज हुआ है left column right column के equivalent है हम एक simple program करेंगे जिसमें compound arithmetic operator यूज करेंगे पहले हम दो variable बनाएंगे x and y फिर user को value इंटर करने को कहेंगे और इन values को हम अपने variables में store करेंगे फिर कुछ variable बनाएंगे और सब को x की value assign करेंगे फिर compound और arithmetic operation यूज करके इन दो variables पे मुक्तलिफ operation करेंगे और फिर print करेंगे operator precedence जिस तरह mathematics में operators के order या sequence होती है इसी तरह C++ में भी operators के sequence होती है अगर किसी statement या expression में parenthesis है तो सबसे पहले parenthesis के अंदर वाले operators calculate होंगे अगर हम operator के precedence को change करना चाहें तो parenthesis यूज कर सकते है multiplication, division and modulus का same precedence level है parenthesis के पाद इन तीरों operators पे operation होगा अगर एक statement में बहुत से multiplication, division या modulus है तो operation left से right जाएगा addition and subtraction का same precedence level है multiplication, division and modulus के बाद addition and subtraction पे operation होगा अगर एक statement में बहुत से addition या subtraction है तो operation left से right जाएगा तो आज के लिए इतना ही है अमीद करता हूँ कि आपको आज का lesson पसंद आया होगा next lesson में पिर मिलेंगे तब तक के लिए खुता हाफिज तक के लिए तक के लिए जाएगा